जय हिंद। जिस तरह हमने फ़र्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के माइनिंग Diploma के syllabus के बारे में चर्चा किया था, ठीक उसी प्रकार से आज हम लोग 3rd year mining के syllabus को भी डिस्कस करेंगे। दोस्तों, ज़्यादातर हमें पता रहता है कि कौन-कौन से सब्जेक्ट होंगे हमारे syllabus में, लेकिन अधिकतर को यह पता नहीं रहता है कि इन सारे सब्जेक्ट की क्या-क्या इम्पोर्टेंस है। आज हम यह सीखेंगे कि इन सारे सब्जेक्ट को पढ़ने के बाद आपको किन-किन चीज़ों के बारे में पता चलेगा, और अंत में हम यह भी जानेंगे कि कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के अप्रोच से कौन सा सब्जेक्ट इनमें से बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है। तो वीडियो को कंप्लीट एंड तक देखिएगा और इसके रिगार्डिंग यदि आपको कोई भी डाउट सजेशन होता है तो उसके लिए आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और हाँ, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को मेक श्योर Subscribe करें। 3rd year में बेसिकली आपको सिक्स सब्जेक्ट पढ़ना होता है। इनमें से सबसे पहला सब्जेक्ट है अंडरग्राउंड कोल माइनिंग मेथड। दोस्तों, यह जो सब्जेक्ट है वो आपका एक इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है जिसे हर स्टूडेंट को पढ़ना चाहिए। आप इस सब्जेक्ट को स्किप नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इस सब्जेक्ट को पढ़ने के बाद आपको यह पता चलेगा कि अंडरग्राउंड कोल माइंस में वर्किंग मेथड कैसा होता है और कहाँ पे हमें सपोर्ट की ज़रूरत होती है, कौन से जगह पे हमने सपोर्ट लगाना है, कैसे हम लोग सेफ्टी प्रिकॉशन को लेते हुए अंडरग्राउंड माइंस में सेफली वर्क कर सकते हैं, क्या-क्या प्रिकॉशन हमें लेना चाहिए while working in the below ground mine, thick seam चलाने के लिए हमें कौन सा वर्किंग मेथड को अप्लाई करना चाहिए। इन सभी चीज़ों के बारे में आप यदि इस सब्जेक्ट को पढ़ते हैं तभी जाके आपको उसके बारे में नॉलेज प्राप्त होगा। तो that's why this subject is mostly important with the respect of competitive exam as well as your syllabus. अब आपका जो सेकेंड सब्जेक्ट आता है वो है माइनिंग मेथड नॉन कोल, यानी कि मेटेलिफेरस माइंस वर्किंग के बारे में। दोस्तों, यह भी सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट रोल पैदा करता है while working in metal mines. इस सब्जेक्ट को पढ़ने के बाद आपको पता चलता है कि कैसे हम लोग मेटल माइंस को डेवलप कर सकते हैं, हमारा शाफ्ट सिंकिंग मेथड कैसा होगा, कैसे हम लोग ड्रिलिंग बोरिंग इन सभी चीज़ों को अंजाम देंगे। आपको कंप्लीट नॉलेज पता चलेगा कि मेटल माइंस में कैसे वर्किंग होता है। तो इस सब्जेक्ट को आप ज़रूर पढ़ें और इस सब्जेक्ट का जो नॉलेज है वो हर एक माइनिंग इंजीनियर को होना चाहिए।
थर्ड सब्जेक्ट आता है आपका mine environment and safety engineering. दोस्तों, यह जो सब्जेक्ट है उसका नॉलेज आपको होना बहुत ही ज़रूरी है कि जो भी एक माइनिंग इंजीनियर है उसको इस सब्जेक्ट का बेसिक नॉलेज तो होना ही चाहिए, क्योंकि इसको पढ़ने के बाद आपको पता चलता है कि यदि फायर डैम और कोल्ड डस्ट कहीं पे भी ओकर होता है तो हम उस समय कौन-कौन से प्रिकॉशन ले सकेंगे उसके बारे में आपको पता चलेगा यदि आप इस सब्जेक्ट का अध्ययन करेंगे तो। दोस्तों, हम लोग जानते हैं कि हमारे माइंस के लिए ये आपका फायर डैम एक्सप्लोजन और ये कोल्ड डस्ट एक्सप्लोजन कितना घातक है। तो इससे जितना हम लोग अवेयर रहेंगे उतना ही ज़्यादा हम लोग सेफ्टी प्रिकॉशंस ले सकते हैं, तभी जाके हमारा माइंस सेफली रन कर पाएगा। यदि माइंस में कहीं पे भी स्पॉन्टेनियस हीटिंग हो गया हो तो कैसे हम लोग उसे डिटेक्ट करेंगे और उसे कैसे हम लोग रिड्यूस करेंगे, इन चीज़ों के बारे में आपको इस सब्जेक्ट के बारे में पता चलता है। आप कह सकते हैं कि इस विषय को अध्ययन करने के बाद आप माइंस में कैसे सेफ इन्वायरमेंट क्रिएट कर सकते हैं ताकि कोई भी एक्सीडेंट होकर ना हो। फोर्थ सब्जेक्ट है आपका माइनिंग मशीनरी। दोस्तों, ये जो सब्जेक्ट है वो आपका सेकेंड ईयर में भी था, तो आपको सेकेंड ईयर में क्या पढ़ना था माइनिंग मशीनरी के बारे में कि आपको बेसिक नॉलेज लेना था माइनिंग मशीनरी के बारे में। लेकिन यहाँ पे जो आप पढ़ने वाले हो, बेसिकली आप 3rd year में जो माइनिंग मशीनरी पढ़ने वाले हो, तो इसमें आपको बहुत सारे मशीन्स जो आपके अंडरग्राउंड माइंस में यूज़ होते हैं या फिर मेटल्स माइंस में, किसी भी माइंस में जो यूज़ होते हैं उसके बारे में यहाँ पे आपको कंप्लीट डिटेल्स में नॉलेज मिलेगा यह सब्जेक्ट को पढ़ने के बाद। यह जो सब्जेक्ट है वो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट विषय में से एक है। इसकी पढ़ाई करने के बाद आपको मेनली मशीनरी के बारे में पता चलता है, जैसे कोल या मिनरल को कैसे कौन-कौन से ट्रांसपोर्टेशन मशीन का यूज़ करके हम लोग सेफली माइन से सरफेस तक ले जाएंगे, कैसे इन सभी मशीनों को इंस्टॉल करेंगे, कहाँ पे इंस्टॉल करेंगे, कौन-कौन सा सेफ्टी मेजर यूज़ करेंगे while running machinery in underground mines, इन सभी चीज़ों के बारे में आपको इस सब्जेक्ट को अध्ययन करने के बाद ही आपको पता चलता है। अब जो नेक्स्ट फिफ्थ नंबर पे आपका सब्जेक्ट आता है वो है आपका mine management legislation and safety. दोस्तों, यह जो सब्जेक्ट है वो बाकी और सब्जेक्ट से बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है, इसे सभी स्टूडेंट को अध्ययन करना चाहिए। इस सब्जेक्ट में बेसिकली आपको mines act 1952, mines rule 1955, coal mine regulation 2017, mine accident management, general safety, mine rescue rule, इन सभी चीज़ों के बारे में आपको पढ़ना पड़ता है।
चूँकि यह जो सब चैप्टर है बेसिकली आपके कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में बार-बार पूछे जाते हैं और इन्हीं से क्वेश्चन आपके कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में आते हैं, तो आपको उस रेस्पेक्ट से इस सब्जेक्ट को पढ़ना बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। क्योंकि आप Diploma करने के बाद तो कहीं ना कहीं वैकेंसी का अप्लाई करोगे तो वैकेंसी में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो बेसिकली यही सब्जेक्ट से पूछे जाते हैं, तो आपको पढ़ना कितना इम्पोर्टेंट है वो तो आप समझ ही चुके होंगे। अब जो लास्ट सब्जेक्ट आता है वो है आपका मिनरल एंड माइन इकोनॉमिक। दोस्तों यह जो सब्जेक्ट है वो उतना इम्पोर्टेंट नहीं है और वो सब्जेक्ट के तुलना में। यदि हम लोग बात करें कि इस सब्जेक्ट को हम लोग कैसे पढ़ें, तो आप चाहे तो इस सब्जेक्ट को यदि आपके पास कहीं से नोट्स का जुगाड़ हो जाता है तो आप सिंपली इस नोट्स को पढ़ करके इस एग्ज़ाम में आपका जो syllabus है 3rd year का उसको आप इजीली क्लियर कर पाओगे। तो यह जो सब्जेक्ट है वो उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, आप चाहें तो इसे नोट्स के हेल्प से आप इसको समझ सकते हो। इस सब्जेक्ट में बेसिकली आपको मिनरल रिसोर्सेज का क्लासिफिकेशन, उसका हम लोग कैसे एनालिसिस करते हैं, कैसे मिनरल का सैम्पलिंग करना है, क्या इम्पैक्ट पड़ता है इन्वायरमेंट पे जब हम लोग मिनरल्स को एक्सट्रैक्ट करते हैं थ्रू ओपनिंग ऑफ माइंस, इन सभी चीज़ों के बारे में आपको यह सब्जेक्ट नॉलेज प्रोवाइड करता है। तो ये सभी बातें हो गई आपकी 3rd year के syllabus को लेकर। यदि आपको वीडियो अच्छा लग रहा तो आप इसे लाइक करके ज़रूर बताएँ। अब हम लोग बात करते हैं कि कौन-कौन सा ऐसा सब्जेक्ट है जिसका नॉलेज हमें होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है with the respect of competitive examination, यानी कि जो हमारे कंपटीशन एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं सवाल, कौन से सब्जेक्ट से बेसिकली आपका क्वेश्चन आता है उसके बारे में भी हम लोग देख लेते हैं। दोस्तों कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से आपका जो मोस्ट इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट होने वाला है वो है आपका mine management, legislation and safety. ये जो सब्जेक्ट है, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि इसका कितना इम्पोर्टेंस है, तो आप इस सब्जेक्ट को कभी भी इसकी बिल्कुल भी ना करें। और हाँ, यदि आपको किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम को क्लियर करना है तो आपको ये सब्जेक्ट पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। और नेक्स्ट जो सब्जेक्ट आता है वो है आपका अंडरग्राउंड माइनिंग मेथड और आपका non coal mining method, mining machinery. यह सभी सब्जेक्ट ऐसे हैं जिसमें कि आपका जो क्वेश्चन है कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में वो इसी से बनते हैं, तो इसको पढ़ना ही बहुत ही ज़रूरी है। उम्मीद करते हैं दोस्तों कि आपको हमारा यह ज-, नई जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको लगता है कि वाकई में यह एक यूज़फुल वीडियो है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो पहली फुर्सत में चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिया करो। मिलते हैं एक और जानकारी के साथ, तब तक के लिए bye, God bless you all, जय हिंद।